कुछ समय पहले ही प्याज की कीमतें 70 से 80 रुपए प्रति किलोग्राम पर जा पहुंची थी। पिछले कुछ हफ्तों में प्याज की कीमतें कम होने लगी थीं और यह सड़सठ से तिरसठ रुपए प्रति किलोग्राम की कीमत पर खुदरा मंडियों में बिक रही थी। लेकिन अब एक बार फिर प्याज की कीमतों में बढ़त देखने को मिल सकती है। हाल ही में सामने आ रही जानकारी के मुताबिक भारत सरकार ने प्याज के एक्सपोर्ट से बैन हटा लिया है। इसके साथ ही कुछ अन्य बड़े फैसले भी लिए गए हैं, जिनकी वजह से आने वाले समय में प्याज की कीमत में बढ़ोतरी हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट्स से प्राप्त हो रही जानकारी के अनुसार भारत सरकार ने प्याज के एक्सपोर्ट से बैन हटाने के साथ साथ एक्सपोर्ट शुल्कों में भी बदलाव किए हैं, जिससे कि प्याज की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। प्याज के एक्सपोर्ट शुल्क को 40 परसेंट से घटाकर 20 परसेंट कर दिया है। इसी वजह से प्याज की कीमतों में भी बढ़ोतरी देखने मिल रही है। बीते बुधवार को दिल्ली के किशनगंज रेलवे स्टेशन पर 840 मीट्रिक टन प्याज लिए एक और रेलगाड़ी पहुंच चुकी है। सरकार द्वारा इस प्याज का अधिकतर हिस्सा आजादपुर मंडी में रिलीज किया जाएगा और माना जा रहा है कि इस एक कदम से प्याज की खुदरा कीमतें 35 रुपए प्रति किलोग्राम तक गिर सकती है। Bureau report, market times TV.